दोस्तों स्वागत है आप सभी का WETER कंपनी की इस जूम मीटिंग में। मैं हूं Ravindra Dalal, live from Dubai office. ये है हमारा दुबई का हेड ऑफिस और आप सभी के थे बहुत सारे सवाल, क्योंकि यहाँ पर आने से पहले मैंने आप सभी के साथ की थी जूम मीटिंग, वहां पर लिए थे आपके सभी क्वेश्चन। इन सभी क्वेश्चंस का अब आपको मैं आंसर देने वाला हूं। सभी लीडर्स ने जो जो सवाल पूछे थे उन सभी सवालों के जवाब मिलेंगे और आपको कुछ अपडेट्स WETER कंपनी के बारे में बताई जाएंगी। मीटिंग बहुत ही खास होने वाली है दोस्तों, क्योंकि दुबई से मीटिंग, लाइव जूम मीटिंग करने का मौका हमें बार बार नहीं मिलता है और मैं आप सभी के लिए यहाँ पर दुबई में इस हेड ऑफिस में आया हूँ इस कंपनी की अपडेट्स लेने, इस कंपनी के फ्यूचर प्लान्स के बारे में जानने के लिए, क्योंकि दोस्तों आपने और हमने इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट की है, इस कंपनी के शेयर्स को परचेज किया है अपने फ्यूचर को सिक्योर करने के लिए। जो भी आप सबको बताया गया था कि हवा से बिजली बनेगी और जब हवा से बिजली बनेगी तो कंपनी का आईपीओ आएगा। ये एक इस तरह की इन्वेस्टमेंट है जैसे दोस्तों होती है एलआईसी और म्यूचुअल फंड्स में, उससे थोड़ी सी ये अच्छी इन्वेस्टमेंट है। कैसे? जैसे एलआईसी में आपको अगर काउंट मतलब देखा जाए तो बहुत कम रिटर्न मिलता है, म्यूचुअल फंड्स में एलआईसी से थोड़ा सा ज़्यादा मिलता है और यहाँ पर आपको चांसेस हैं कुछ अच्छे रिटर्न मिलने के। उसके लिए आपको करना पड़ेगा थोड़ा सा वेट। अब वेट क्यों करना पड़ेगा वो सब कुछ इस जूम मीटिंग में हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले तो दोस्तों आ, हमारे सीईओ, हमारे ऑथर, हमारे जो साइंटिस्ट हैं मिस्टर denis tiaglin, आप सभी की तरफ से उनको बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत धन्यवाद एक इतनी अच्छी टेक्नोलॉजी दुनिया को देने के लिए। दोस्तों WETER एक रियल और जेन्युइन प्रोजेक्ट है। मैं इस कंपनी के रसिया के ऑफिस में भी मैंने विजिट किया है, मैंने इस कंपनी के दुबई के ऑफिस में भी विजिट किया है। अभी कंपनी दुबई में रजिस्टर्ड हो चुकी है और दुबई से ही कंपनी अपना सारा काम ऑपरेट कर रही है। और यहाँ पर जो है बहुत सारे जो सवाल हैं आपके, कंपनी का प्लान, कंपनी की टेक्नोलॉजी इस जूम मीटिंग में डिस्कस नहीं करेंगे। समय बहुत ही कीमती है, आप सभी ने बहुत ज़्यादा वेट किया है क्योंकि कल भी मैंने मैसेज डाला था, कल कुछ बहुत ज़रूरी जो है अपडेट्स के बारे में बातचीत चल रही थी, डेनिस सर से जो मीटिंग मीटिंग हुई थी और वहाँ पर हमारी बातचीत हुई तो समय नहीं था। आज भी आप सभी ने वेट किया तो समय बहुत कीमती है, आप सभी का समय बहुत कीमती है। समय वेस्ट ना करते हुए सीधे डायरेक्ट क्वेश्चन आंसर के बारे में बातचीत करेंगे दोस्तों। और जो सवाल आप सभी के थे थोड़ा सा मैं रिपीट करना चाहूंगा, आप सभी से भी बातचीत करेंगे। सबसे बड़ा सवाल तो दो, दोस्तों डिविडेंड और आईपीओ से रिलेटेड था। हमारा पहला प्रोजेक्ट कब स्टार्ट होगा, वियतनाम में जो लाइसेंस सेल हुआ था उसकी क्या अपडेट चल रही है, दुबई में क्या अपडेट है इस WETER project की, उसके बाद सऊदी अरेबिया लाइन 2.0 का आ, मतलब वहां पर हमारा क्या रोल होने वाला है और कौन से एक्सचेंज के ऊपर हम जाएंगे और।
और आपके कुछ जनरल क्वेश्चन थे दोस्तों, वो जनरल क्वेश्चन मैंने नहीं लिए हैं। जनरल क्वेश्चन कैसे, जनरल क्वेश्चन के इंस्टॉलमेंट कैसे पे करेंगे और नई वेबसाइट है वहाँ पर लॉगिन कैसे करेंगे, रजिस्ट्रेशन कैसे करेंगे, क्योंकि ये एक जनरल क्वेश्चन है, इनका मैं एक अलग से जूम मीटिंग करके मैं भी इनका जवाब दे दूंगा। ये टेक्निकल पार्ट में आता है, लेकिन वो सवाल जो बहुत ही ज़रूरी है सारी कम्युनिटी को जानने के लिए, उन सभी को हम कवर करेंगे इस मीटिंग में। तो पार्टिसिपेंट्स हमारे काफ़ी आ चुके हैं और जितने भी नए पार्टिसिपेंट्स हैं आप सभी को जो है बहुत बहुत बधाई और आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी इतना सपोर्ट करते हैं और रेगुलर आपको जो है अपडेट्स मिलती हैं। इस जूम मीटिंग की रिकॉर्डिंग भी आप अपनी टीम में भेज सकते हैं या आप दोबारा देख सकते हैं। फेसबुक पेज है जिसका लिंक भी मैंने अभी जो आपको जो मीटिंग मिली है उसमें the networker के नाम से फेसबुक पेज है और the networker के नाम से ही यूट्यूब चैनल है जहां से आपको वीडियोस मिलती हैं। तो फेसबुक पेज पे हम लाइव इस समय भी लाइव हैं, वहां पर आप इस जूम मीटिंग की रिकॉर्डिंग को देख सकते हैं। जो भी लीडर्स अटेंड नहीं कर पाए, क्योंकि समय ऐसा है, कुछ लीडर्स जैसे कुछ जॉब करते हैं, कुछ अपना बिजनेस करते हैं, तो ये एक समय ऐसा कि सभी लीडर्स जो मीटिंग अटेंड नहीं कर सकते। मेरे पास मैसेज आया था शाम के टाइम की वो बोल रहे थे, लेकिन वो समय यहाँ पर कुछ शेड्यूल ऐसा हो जाता है कि हम इंडिया के समय के अनुसार नहीं कर सकते, क्योंकि इंडिया का जो टाइम है वो दुबई के टाइम से डेढ़ घंटा आगे भी है। तो इंडिया में जब आठ बजते हैं, मतलब नौ बजते हैं, तो यहाँ पर कम टाइम होता है, तो मतलब शेड्यूल थोड़ा सा नहीं है। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले तो आपके सवालों के जवाब स्टार्ट करते हैं जो आपने पूछे थे, फिर आपसे लाइव बातचीत भी करेंगे जो भी आप सवाल पूछना चाहते हैं। और भी सबसे पहले बातचीत करेंगे कि हमारा पहला प्रोजेक्ट कब स्टार्ट होगा। दोस्तों हमारी जो टीम है, WETER कंपनी की जो टीम है, वो इस समय वियतनाम में ही है। वियतनाम में एक एक्सपो चल रहा है, वहां पर टीम गई हुई है, टीम की बातचीत चल रही है। denis tiaglin जी भी वियतनाम में चले गए हैं और वहां पर वो एक्सपो अटेंड कर रहे हैं। वियतनाम के प्रोजेक्ट का ये सीन है दोस्तों, हमारा जो लाइसेंस है, हमारी जो बातचीत है वहाँ की रियल एस्टेट अथॉरिटी से फाइनल हो चुकी है, डॉक्यूमेंट्स वगैरह सब साइन हो चुके हैं। अब वहां पर जैसे प्रोजेक्ट बनाना है तो उसके लिए बहुत सारी जैसे परमिशंस चाहिए होती हैं, और मेन परमिशन जो होती है वियतनाम में, अगर किसी के कॉन्टेक्ट हो या आप गूगल पे सर्च कर लीजिए कि वहां पर पूरी कंप्लीट अथॉरिटी होती है प्रेसिडेंट के पास, तो प्रेसिडेंट से वो साइन करवाना है। उसके बाद ये कोई छोटा मोटा प्रोजेक्ट नहीं है, जगह कहाँ पर है, हवा का प्रेशर क्या है, जो जमीन है, जैसे जमीन भी चेक करनी होती है कि बहुत बड़ा प्रोजेक्ट बनेगा तो जमीन की कुछ वो वैल्यू देखते हैं, जो भी होता है वो, तो बहुत सारी चीजें हैं, वो सभी टेस्टिंग करने के बाद फिर वो परमिशन लेनी पड़ती है, स्टार्ट करवाना पड़ता है। कंपनी ऑलरेडी काम कर रही है, कंपनी की एक टीम रेगुलर वियतनाम में ही है। जैसे ही प्रोजेक्ट फाइनल होगा सबसे पहले आपको आ, मतलब स्टार्ट होगा, फाइनल हो चुका है, जैसे ही प्रोजेक्ट स्टार्ट होगा आप सभी को जो है इन्फॉर्मेशन दी जाएगी। और आप सभी को बहुत बहुत बधाई दोस्तों, क्योंकि 21 मार्च को मुझे दो साल हो जाएंगे इस कंपनी में। जब स्टार्ट किया था तो इतनी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं थी, इतना ज़्यादा कुछ पता नहीं था, लेकिन हमारा प्रोजेक्ट फाइनली जो है डॉक्यूमेंट्स पे तो साइन हुआ।
डॉक्यूमेंट्स पे साइन हुआ, जमीन पे भी हमारा स्टार्ट होगा। फिजिकल प्रोडक्ट, फिजिकल प्रोडक्ट वाली कंपनी में हम काम करें। फिजिकल प्रोडक्ट वो होता है जिस प्रोडक्ट को आप देख सकते हैं, छू सकते हैं, क्या प्रोग्रेस चल रही है उसके बारे में पता कर सकते हैं। एक डिजिटल प्रोडक्ट होता, होता है जिसमें आप किसी को जो अपना प्रोडक्ट होता है ना उसको देख सकते हैं, ना उसको छू सकते हैं, ना पॉकेट में डाल सकते हैं, मतलब कुछ भी अपडेट्स है उसकी ज़्यादा इतनी ज़्यादा अपडेट्स नहीं ले सकते। तो हमारा प्रोजेक्ट बहुत ही बहुत ही जल्दी स्टार्ट होगा। पहला प्रोजेक्ट बनने में समय लग सकता है दोस्तों, लेकिन उसके बाद दूसरा, तीसरा, पांचवा और दसवां प्रोजेक्ट बनने में समय नहीं लगेगा। इसका एग्जाम्पल मैं WETER कंपनी से ही देता हूँ। जब आप सभी ने जो है बहुत सारे लीडर्स मेरे साथ ऐसे हैं जो दो साल जिनको होने वाले हैं, बिल्कुल मेरे साथ ही इन्होंने ज्वाइन कर लिया था मार्च में, अप्रैल में ही। पेटेंट कंपनी ले रही है, पेटेंट हमारे कंपनी को मिल रहे हैं। पहले पेटेंट मिलते थे, तीन महीने में एक पेटेंट मिला, पांच महीने में एक पेटेंट मिला, लेकिन अब पिछले तीन चार महीने से आप देख रहे हो कंपनी ने दस बारह पेटेंट कंपनी को मिल चुके हैं। तो इतनी फास्ट प्रोग्रेस कैसे हुई है दोस्तों? कंपनी को रास्ता पता लग गया है, कंपनी बहुत सारे एक्सपोज में भाग ले रही है, कंपनी के बारे में बातचीत चल रही है, बहुत सारे देश WETER project के बारे में बातचीत कर रहे हैं, अवेयरनेस आ रही है, इस प्रोजेक्ट को समझा जा रहा है, वो हमारी नीड है आने वाले टाइम में। क्योंकि आप सभी को पता है यूरोप कंट्रीज में आप देख रहे हैं सीएनजी की बहुत ज़्यादा शॉर्टेज हो गई है, वहाँ पर आप न्यूज़ में भी देख सकते हैं, कोयले और पानी से हमारे यहाँ बिजली बनती है, तो वहाँ उसमें भी अभी पीछे शॉर्टेज हुई थी। आने वाले टाइम में फिर से जो है कुछ सालों बाद इसकी शॉर्टेज हो सकती है, तो तब WETER project लोगों को याद आएगा। लेकिन उससे पहले हमें अवेयरनेस करवाना बहुत जरूरी है, क्योंकि डेनिस सर से मैंने पूछा था आप इतने सारे एक्सपोज में भाग लेते हैं, इसका क्या फायदा है? तो उन्होंने बताया था अभी इसका फायदा नहीं निकलेगा, इसका फायदा आएगा दो साल तीन साल बाद, क्योंकि फ्यूचर हवा ही है, फ्यूचर में विंड एनर्जी से ही जो है जो हमारी जरूरतें हैं वो पूरी होंगी, तो उसके लिए अवेयरनेस भी जरूरी है। अगर हम ये चीज़ सोच सोचते कि दो साल तीन साल बाद हम स्टार्ट करेंगे, एक्सपो में जाना स्टार्ट करेंगे, लोगों को बताना शुरू स्टार्ट करेंगे, तो दुनिया बहुत बड़ी है, उसको हम एकदम से कवर नहीं कर सकते हैं। अभी कभी बहरीन में एक्सपो चल रहा है, कभी वियतनाम में एक्सपो चल रहा है, कभी जो है दुबई में एक्सपो चल रहा है, इसी तरह यहाँ और भी कंट्रीज में, रशिया में जैसे एक्सपो चल रहे हैं, और भी कंट्रीज में जैसे गए थे, तो वहां पर इसकी अवेयरनेस आ रही है। धीरे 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 इन सभी कंट्रीज को कंपनी कवर करेगी, तो अवेयरनेस आएगी, कंपनी को समय लगेगा। इंडिया में भी आप सभी लीडर्स को बहुत बहुत बधाई। इंडिया के लिए भी मैंने इनविटेशन दिया था डेनिस सर को, और डेनिस सर ने बोला है कि वो इंडिया जरूर आएंगे और इंडिया में प्रोजेक्ट को लेकर जो प्रोग्रेस है उसको थोड़ा सा फास्ट और करने की कोशिश करेंगे। पहला जो टारगेट है दोस्तों, आप समझिए डेनिस जी का और मतलब पूरी WETER कंपनी के जितने भी एम्प्लॉय हैं, आप और हमने हमने शेयर खरीदे, हम आराम से बैठे हैं।
कुछ लीडर्स कम्युनिटी बना रहे, मेहनत कर रहे हैं, लेकिन कंपनी के ऊपर, डेनिस सर के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर है, क्योंकि पहला प्रोजेक्ट उनको बनाकर दिखाना है या फिर खुद भी देखना है क्या चैलेंजेस आते हैं। क्या जैसे पेटेंट में बोल रहे थे, पहले हमें पेटेंट में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती थी, कोई भी डॉक्यूमेंट रह गया, अभी हमें क्या सब कुछ पता है पेटेंट कैसे अप्लाई करता है, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए, कितना खर्चा आएगा, तो इसलिए फास्ट पेटेंट अभी मिल रहे हैं। तो पहला प्रोजेक्ट उनके लिए भी चैलेंज है, बनाने में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आएगी, आप सभी को पता है। कोई भी नया काम आप स्टार्ट करते हैं तो शुरुआत में आप भी डरते हैं। डॉक्टर जब पहला ऑपरेशन करता है डॉक्टर को भी डर लगता है, मिस्त्री जब पहला मकान बनाता है तो उसको भी थोड़ा सा ये होता है कि मकान कैसे बनेगा, धीरे धीरे सब बनाते हैं। तो इसी तरह पहला प्रोजेक्ट है उसमें बिल्कुल धीरे धीरे कंपनी काम कर रही है और जो मतलब कंपनी का मेन जो टारगेट है वो पहला प्रोजेक्ट ही बनाना है, इसलिए कंपनी धीरे धीरे एक्सपो में भी अवेयरनेस भी लेके आ रही है और प्रोजेक्ट के ऊपर भी काम कर रही है। तो दोस्तों ये था वियतनाम के प्रोजेक्ट से रिलेटेड आपका सवाल। सभी सवालों के बिल्कुल सिंपल और आसान भाषा में मैं आपको जवाब दूंगा, कोई किसी भी बात को घुमा घुमाने की जरूरत नहीं है दोस्तों। आप सभी को पता है ये एक स्टेबल प्रोजेक्ट है, हम किसी भी तरह से ऐसे पैसे इकट्ठा करने वाली कंपनी या फिर पैसे लेके भागने वाली कंपनी में काम नहीं कर रहे हैं। बिल्कुल स्टेबल प्रोजेक्ट है, सभी लीडर्स को पता है और सभी लीडर्स को ये भी पता है कि एक लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट है, तो शांति से हमें वेट भी करना है। शांति से बातचीत करेंगे, सीधी बातचीत करेंगे, कोई घुमा फिरा के बातचीत नहीं करेंगे। बहुत सारे अपडेट है मेरे पास आप सभी के लिए। दूसरा जो आपका क्वेश्चन है डिविडेंड एंड आईपीओ, इसके बारे में मैं अभी बाद में जवाब दूंगा। उसके बाद है दोस्तों सऊदी अरेबिया का जो लाइन 2.0 सऊदी अरेबिया न्योम न्योम जो सिटी बना रही है, न्योम न्योम जो सिटी बना रही है, वहां पर हमारी क्या प्रोग्रेस है, क्या हमारी वहां पर बातचीत हुई है। तो इसके लिए मैंने साफ denis tiaglin जी से पूछा था, उन्होंने बोला था कि जो वीडियो आपको मिली है, जो वीडियो आपने देखी है यूट्यूब पर, तो कुछ लीडर्स को थोड़ी सा मिस अंडरस्टैंडिंग है कि हम हमारी दुबई गवर्नमेंट से बातचीत कंप्लीट हो गई है और नियोम में हमारा प्रोजेक्ट लग रहा है। ऐसा नहीं है दोस्तों, बिल्कुल क्लियर बातचीत हुई है डेनिस जी से। उन्होंने कहा कि ये हमारा एक प्रपोजल हमने रेडी किया है और ये प्रपोजल हमने साउथ अरेबिया, साउथ कोरिया <laughs> दिमाग में आ रहा है, सा, सा, साउथ अरे सऊदी अरेबिया, साउथ अरेबिया नहीं, सऊदी अरेबिया गवर्नमेंट के पास भेजा है, ये प्रपोजल बनाया है और भेजा है, बातचीत फाइनल नहीं हुई है। सऊदी अरेबिया जो गवर्नमेंट है वो एक ऐसी सिटी बना रही है जो कंप्लीट ग्रीन एनर्जी के ऊपर काम करेगी। तो कंप्लीट जब ग्रीन एनर्जी के ऊपर काम करेगी तो सबसे बड़ा प्रोजेक्ट तो हमारा गोरोड और WETER ही है, जो जिसमें हम कंप्लीट ग्रीन एनर्जी के ऊपर काम करते हैं, किसी भी तरह का पोल्यूशन नहीं है। तो उन्होंने बोला वहां पर जैसे जैसे वियतनाम में चीजें फाइनल हुई है, तीन जगह वियतनाम में तीन जगह प्रोजेक्ट हमारा फाइनल हुआ है, उसके ऊपर टीम काम करने में लगी हुई है, वहां पर गई हुई है। वियतनाम एक टीम, WETER कंपनी की एक टीम वियतनाम में ही है।
उसी तरह जब सऊदी अरेबिया में हमारी बातचीत आगे बढ़ेगी तो आपको इन्फॉर्मेशन दी जाएगी। अगर हमारा प्रोजेक्ट फाइनल होता है, सऊदी सऊदी अरेबिया गवर्नमेंट या फिर वहाँ की किसी भी रियल एस्टेट अथॉरिटी को ये अच्छा लगता है और वहाँ पर अगर कुछ भी फाइनल होता है तो आपको बताया जाएगा। अभी ये सिर्फ एक प्रपोजल है जो WETER कंपनी ने सऊदी अरेबिया गवर्नमेंट के पास भेजा है। ये है दोस्तों बिल्कुल क्लियर, किसी भी तरह का ये नहीं कि हम हमारा हम नियम जो सिटी है उसमें भाग ले रहे हैं। सऊदी अरेबिया एक बहुत बड़ी सिटी बना रही है, 1.5 मिलियन पॉपुलेशन, मतलब डेढ़ करोड़ की पॉपुलेशन की सिटी। हम दिल्ली के पास रहते हैं, मैं हरियाणा से, आप सभी को पता है, तो बिल्कुल दिल्ली बॉर्डर पे दिल्ली की पॉपुलेशन दो करोड़ है, तो दिल्ली बहुत बड़ा शहर है। और बाहर की पॉपुलेशन के लिए, अरब कंट्रीज के लिए या यूरोप की कंट्रीज के लिए 1.5 मिलियन पॉपुलेशन मतलब बहुत बड़ी सिटी वो बना रहे हैं। तो वहाँ के लिए प्रपोजल हमारा गया है, जैसी चीजें फाइनल होंगी तो इंफॉर्मेशन दी जाएगी। ये था आप सभी के लिए। और आपके कुछ डिविडेंड एंड आईपीओ को कवर करेंगे दोस्तों। आपको जो है कुछ जनरल क्वेश्चन थे आप सभी के कि मतलब हवा किसी दिन कम चलती है, तेज या ज्यादा चलती है तो क्या होगा। देखिए दोस्तों, कितना भी तेज हवा चले, जैसे हमारी बिल्डिंग्स होती हैं, बिल्डिंग्स नहीं हिलती, ऐसे हमारे टर्बाइंस को भी कुछ नहीं होगा। हवा कम चलती है, चार मीटर पर सेकंड, बहुत ही कम, धीमे धीरे धीरे भी हवा चले तो वो चार मीटर पर सेकंड की होती है, तो उसमें भी टर्बाइंस घूमेंगे। अगर उससे भी कम हवा का प्रेशर है तो टर्बाइंस नहीं घूमेंगे, बिजली नहीं बनेगी। उसके लिए कंपनी बैकअप रखेगी। आप सभी को पता है जो है मैंने हमने बैकअप के बारे में बार बार बातचीत की है। कुछ एक बैकअप तो टर्बाइंस को घुमाने के लिए कुछ कंपनी सेट करेगी, उसके साथ साथ उसके साथ साथ कंपनी स्टोर के ऊपर भी अभी विचार कर रही है। जैसे लिथियम आयन बैटरीज जो आती हैं उन उनके ऊपर कंपनी विचार कर रही है, वहां पर भी एक स्टोर बनाया जा जा सकता है। ठीक है, तो कुछ ना कुछ इसके बारे में जरूर बताया जाएगा। अगर किसी अगर टरबाइन में खराबी आती है तो क्या आ, मतलब इसको आ, मतलब आ, जो बिजली स्टोर होगी वो कितने दिन तक स्टोर होती है, तो ये जो है आप सभी को चिंता करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जो टरबाइंस होंगे, टरबाइंस में ये आप मेरे पीछे देख रहे हैं, इनमें जो है पूरा जो ये एक जैसे ये बिल्डिंग है तो ऊपर से नीचे तक जो टरबाइंस होते हैं वो एक ही साथ जुड़े हुए नहीं होंगे, उनमें डिवाइडर होंगे। डिवाइडर कितना हो, जैसे अपने दो फ्लोर होते हैं, हर दो फ्लोर पे डिवाइडर होंगे, तो जिस भी टरबाइन में प्रॉब्लम है उस वो जो दो फ्लोर के जो टरबाइन होता है उसको हम बंद कर देंगे, उसको ठीक कर देंगे, बाकी टरबाइन चलते रहेंगे। इसी तरह से देखिए आप कभी ऊपर की तरफ ज्यादा तेज हवा चलेगी, नीचे कम चलेगी, तो ऊपर का टरबाइन तेज घूमेगा, नीचे अपना जिस स्पीड से हवा चल रही है वैसे घूमेगा। तो इनमें ना डिवाइडर्स होते हैं, डेढ़ से दो फ्लोर का एक डिवाइडर है, वो अलग अलग स्पीड में घूमेंगे, अलग अलग स्पीड में। और रही बात ठीक करने की, तो उसमें कोई बड़ी साइंस नहीं है, कोई भी नॉर्मल इंजीनियर भी उनको ठीक कर सकता है। तो उसके लिए कंपनी के एम्प्लॉयज को जाने की या उसकी जरूरत नहीं है। जिस भी रियल एस्टेट अथॉरिटी ने लाइसेंस को खरीदा है वो नॉर्मल अपना उसके जो नॉर्मल इंजीनियर्स होते हैं उनसे उसको ठीक करवा सकता है।
बिजली स्टोर कैसे करेंगे और हवा कम या तेज चलेगी तो क्या होगा। और हाँ, एक एक सवाल मैंने पूछा था डेनिस सर से, आप आप सभी ने, आपका सवाल नहीं आया था ये, मैंने एक सवाल डेनिस सर से ये पूछा था कि how did you get this idea, आपको ये आइडिया कहाँ से मिला? क्योंकि डेनिस सर का जब बैकग्राउंड हम बैकग्राउंड के बारे में जब हम पढ़ते हैं तो वो एक सिविल इंजीनियर थे, आर्किटेक्टर थे, कॉन्ट्रैक्टर थे, बहुत बड़ी बड़ी नोवोसिबिर्स्क रशिया में बिल्डिंग बनाते थे। थ्री फिफ्टी प्लस का स्टाफ उनके पास हुआ करता था। उसके बाद 2008 में जो रिसेशन आया था तो वहां पर उनको उनकी जो कंपनी थी उसमें भारी लॉस हुआ था। तो उसके बाद उन्होंने बोला कि मैं उसके बाद जो है टेक्नोलॉजी के ऊपर जो है स्टडी करने लग गया, टेक्नोलॉजी के ऊपर पढ़ने लग गया और मैंने पढ़ा कि रशिया में जो है बहुत ज़्यादा टेक्नोलॉजीज बनाई जाती हैं और उनके ऊपर काम होता है। तो इसीलिए जो है वो किताबें पढ़ते पढ़ते और उनको जो है उस टेक्नोलॉजी नई नई टेक्नोलॉजीज के बारे में जानकारी मिली, पुरानी टेक्नोलॉजीज को स्टडी किया, फिर उन्होंने देखा कि फ्यूचर में आने वाली टेक्नोलॉजी क्या है, किस चीज़ का फ्यूचर हो सकता है। तब उनको और उनके एक दोस्त थे, उनको ये आइडिया आया। ये आइडिया आने के बाद उन्होंने इसके ऊपर काम करना स्टार्ट किया। और फिर उन्होंने जो है इसके बारे में जो है, क्योंकि उनके कॉन्टेक्ट्स थे तो उन्होंने इसके बारे में बोला कि मैं ऐसे ऐसे ग्रीन एनर्जी के ऊपर हम काम कर रहे हैं और हम इन्वेस्टर ढूंढ रहे हैं। तो बहुत सारे इन्वेस्टर उनके पास आए और इन्वेस्टमेंट करने के लिए बोला। तो जो है बहुत सारे इन्वेस्टर्स जब आए चार पांच कंट्रीज से, तो फिर जो है फिर समस्या हुई कि, कि किस इन्वेस्टर का कितना पैसा लें। फिर उन्होंने टाइम बाउंडिंग रखा कि आप हम तो इतने समय के लिए आपको पैसा दे सकते हैं और इस समय तक हमें रिटर्न मिलने स्टार्ट होने चाहिए, जो कि एक बहुत बड़ा चैलेंज था क्योंकि तब तो सिर्फ आइडिया दिमाग में ही था। इसीलिए फिर वो क्राउड इन्वेस्टिंग जो ये सिस्टम है इसके बारे में उनको पता चला और क्राउड इन्वेस्टिंग सिस्टम के थ्रू उन्होंने ये प्रोजेक्ट स्टार्ट किया। तो इस तरह से weter project की शुरुआत हुई। तो ये है दोस्तों, और यहाँ पर कुछ एम्प्लॉय हैं जो कंपनी में, जो पिछले चार साल से इस कंपनी में काम कर रहे हैं, डेनिस जी के साथ हैं और उस समय से साथ हैं जब उनको उन्होंने सिर्फ इस चीज़ को सोचा था। मुझे 21 मार्च को दो साल हो जाएंगे। तो इस तरह से ये चीज़ें काम करेंगी। तो दोस्तों रियल जेन्युइन प्रोजेक्ट है। अब बातचीत करेंगे डिविडेंड और आईपीओ के बारे में। बहुत बड़ा सवाल आप सभी का है। हम सभी ने इसके शेयर्स को परचेज किया है, हम सभी ने इसमें इन्वेस्टमेंट की है और बहुत सारे लीडर्स ने तो जो है मुझसे संपर्क करके, जैसे टीम काफ़ी बड़ी है और उनकी टीम को भी मैं जानता हूं, तो बहुत सारे लीडर्स तो जो है मेरे डायरेक्ट टच में हैं, मुझे जानते हैं, मुझसे पूछकर उन्होंने इसमें इन्वेस्टमेंट की है और भी पूछते रहते हैं। तो मेरी ये जिम्मेदारी बनती है, मेरा ये फर्ज बनता है आप सभी के लिए कि आपको रियल इन्फॉर्मेशन मिले। तो दोस्तों डिविडेंड कंपनी का, जैसे ही कंपनी को प्रॉफिट स्टार्ट होगा, कंपनी के लाइसेंस सेल होंगे, आपको डिविडेंड मिलेगा। अब पहला प्रोजेक्ट वियतनाम में है, इसके लिए आपको थोड़ा सा वेट करना होगा। जितने भी लीडर्स मुझे जानते हैं, जिनकी मुझसे बातचीत हुई है, जो भी मेरे वीडियोस को देखते हैं, उन सभी को पता है, मैंने सभी को बोला था कि ये एक लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट है, थोड़ा सा आप यहाँ पर जो भी इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, शेयर्स को परचेज कर रहे हैं, तो थोड़ा सा लॉन्ग टर्म के लिए परचेज करें, तीन से पाँच साल, सात साल के लिए।
क्योंकि देखो जो हमारा रोड मैप है, रोड मैप के हिसाब से कंपनी काम कर रही है, लेकिन कभी कभी जैसे अभी पेंडेमिक सिचुएशन आई थी, डेढ़ से दो साल हर इंडस्ट्री के खराब हुए हैं, हर स्पोर्ट्स पर्सन के खराब हुए हैं, हर गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करने के लिए यूपीएससी की जो तैयारी कर रहे थे उन बच्चों के, आर्मी की जो तैयारी कर रहे थे, पुलिस की जो तैयारी कर रहे थे, फॉर्म नहीं निकले, भर्ती नहीं हुई। तो इसी तरह weter project भी है, weter project का भी काम नहीं हुआ, तो रोड मैप के हिसाब से हम एक डेढ़ साल, डेढ़ कम से कम डेढ़ साल आगे बढ़ गए। तो इस तरह की कुछ सिचुएशन आ जाती हैं दोस्तों, तो वो आप सभी उन चीज़ों से अवेयर हैं, उसमें कोई मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं है। लेकिन कंपनी रोड मैप के हिसाब से काम कर रही है। पहला प्रोजेक्ट स्टार्ट होने में समय लगेगा, बनने में समय लगेगा पहला प्रोजेक्ट दोस्तों, उसके बाद दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा नहीं बनेगा। जैसे जैसे लाइसेंस सेल होंगे वैसे वैसे प्रॉफिट आएगा और कंपनी प्रॉफिट अपने जो शेयर होल्डर्स हैं उनके साथ वो प्रॉफिट शेयर करेगी। आईपीओ आईपीओ के बारे में बिल्कुल क्लियर बातचीत हुई है दोस्तों। आईपीओ के लिए कंपनी को तीन साल तक प्रॉफिट में आना होता है और जो मतलब जैसे हमारे शेयर्स हैं, हमारे तो वेबसाइट में शेयर हैं, अब इन शेयर्स को हम बेचेंगे कैसे, आईपीओ कहाँ पर आएगा, तो इसके लिए कंपनी ने बोला है, बोला ये सिचुएशन के ऊपर डिपेंड करेगा, आईपीओ आएगा जरूर, लेकिन अभी हमें भी नहीं पता, वो सिचुएशन के हिसाब से भाई यूरोप में हमारा काम बहुत ज्यादा है, बढ़ जाए फ्यूचर में, पता नहीं लगता कौन सी इंडस्ट्री को, कौन सी कंट्री को ये जो है पसंद आ जाए। यूरोप में हमारा काम बढ़ गया तो हम लंदन स्टॉक एक्सचेंज की तरफ चले, चले जाएंगे। अभी यूएसए में हमें पेटेंट मिला है, क्या पता यूएसए में हमारा काम ज्यादा बढ़ जाए और यूएसए में हम स्टार्ट कर दे तो यूएसए की तरफ जा सकते हैं। इंडिया के लिए मैंने बातचीत की थी तो इंडिया के लिए बोले अभी हम कुछ भी स्टेटमेंट नहीं देंगे, क्योंकि इंडिया में तो अभी पेटेंट भी नहीं मिला है, इंडियन मार्केट को भी उन्होंने नहीं देखा है, इंडियन अपना जो स्टॉक एक्सचेंज है बीएसई, तो वो क्या है कि वो डिटेल लेंगे पहले, डिटेल लेके, ठीक है। ऐसे ही हवा में बातें नहीं है कि भाई किसी को भी मोटिवेट करने के लिए उन्होंने कुछ भी रिप्लाई किया हो, तो जेन्युइन आंसर कंपनी की तरफ से मिल रहे हैं, जेन्युइन आंसर सभी, या आप एम्प्लॉय से बातचीत कर लीजिए या denis tiaglin जी से बातचीत कर लीजिए, तो जेन्युइन आंसर सभी को मिल रहे हैं। मैंने सभी को बताया सर हमारी टीम में आर्मी के पर्सन भी हैं, पूरा देश आर्मी की रिस्पेक्ट करता है और आर्मी का आप सभी को पता है कि आर्मी का जो पर्सन होता है ना तो उसके पास बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा इनकम होती है और ना ही मतलब वो जनरेट कर सकता है, देश की सेवा करता है, अपने परिवार से दूर रहता है। तो सबसे पहले मैंने उनसे आर्मी के बारे में बातचीत की कि मेरी टीम में बहुत ज़्यादा आर्मी के पर्सन हैं, उन्होंने इसके ऊपर विश्वास किया है, पुलिस के है, गवर्नमेंट जॉब है, डॉक्टर्स हैं, स्टूडेंट्स हैं, अनएम्प्लॉयड पर्सन भी हैं कि मान लीजिए सौ डॉलर का पैकेज उन्होंने ले लिया अपने बच्चों के लिए, अपने फ्यूचर के लिए, किसी भी तरह के लेबर का काम जो करते हैं, मैं वो पर्सन भी मेरी टीम में है दोस्तों, जो लेबर का काम करते हैं, सौ डॉलर का पैकेज उन्होंने लिया है, दस दस डॉलर करके महीने का, बिल्कुल शुरुआत में आए थे। तो बिजनेसमैन भी हैं, बड़े बड़े बिजनेसमैन भी हैं, दस दस हजार डॉलर, पंद्रह पंद्रह हजार डॉलर का जिन्होंने पैकेज लिया, दस हजार डॉलर मतलब आज का नौ लाख रुपया हो गया।
ठीक है, पंद्रह हजार डॉलर, बीस हजार डॉलर के पैकेज वाले से लेकर सौ डॉलर से बीस हजार डॉलर के पैकेज वाला हर कैटेगरी के जो इन्वेस्टर हमारे पास है। और कुछ ऐसे लीडर भी हैं जो कम्युनिटी बना रहे हैं, इसके बारे में जो है अपने आसपास, अपने समाज में, अपने दोस्तों में और बातचीत कर रहे हैं। तो सभी के लिए ये जरूरी है और सभी का पैसा यहाँ पर लगा हुआ है। तो denis tiaglin जी ने कहा है कि मेरी तरफ से आप सभी को बताइए कि कंपनी अपना काम कर रही है, समय जरूर लगेगा लेकिन बहुत अच्छा रिटर्न वो देंगे। कंपनी के आईपीओ के लिए अभी बहुत सारी चीजें वो भी नहीं बता सकते, लेकिन डेफिनेटली वो जाएंगे जरूर। समय जब आएगा, समय से पहले ही आपको बता दिया जाएगा कि जैसे अभी प्रोजेक्ट जो है वियतनाम में स्टार्ट होने वाला है, लेकिन उससे आप देखें छह महीने से हम वियतनाम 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 छह महीने से बातचीत कर रहे हैं वियतनाम की। इसी तरह से जब आईपीओ का समय आएगा, कंपनी एक साल दो साल तक प्रॉफिट में जाएगी, तो वो चीजें होंगी। और कंपनी के जब आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं ग्यारह परसेंट कितने कुछ कुछ परसेंटेज सेल्स हो चुके हैं, पंद्रह परसेंट शेयर ही कंपनी बेचेगी। पंद्रह परसेंट शेयर जब कंपनी के सेल हो जाएंगे तो कंपनी के पास इनफ पैसा आ जाएगा कि कंपनी जो है अपने प्रोजेक्ट लाइसेंस मिल चुके होंगे, प्रोजेक्ट स्टार्ट हो रहे होंगे, मतलब सब कुछ तब चल रहा होगा। उसके बाद ये हो सकता है कि वो कोई ऐसी कंपनी को भी परचेज कर लें जो प्रॉफिट में चल रही हो। weter project में मान लिया समय लग रहा है तो किसी कंपनी को वो खरीद लेंगे। कुछ इसी तरह की उस, उन्होंने बताया था कि किसी कंपनी को वो खरीद सकते हैं जो प्रॉफिट में हो और वहां से उनके जो शेयर्स को मतलब आईपीओ में अप्लाई करके, और जैसे weter project का है, इस तरह की चीजें भी हो सकती हैं। लेकिन ये फाइनल नहीं है क्योंकि हम भी जा सकते हैं, मतलब हम जो है जो हमारा weter project weter project से ही जा सकते हैं, या फिर वो कंपनी खरीदेंगे, नाम चेंज होके वो सारी चीजें थोड़ा सा बोल रहे थे कि ये कुछ आइडियाज हैं आईपीओ में जाने के लिए। अगर बहुत सारे क्वेश्चन आईपीओ से रिलेटेड आपके आ रहे हैं तो आईपीओ में जाने के बहुत सारे तरीके हैं। लेकिन उन्होंने बताया कि हम जो है कुछ समय आएगा, कुछ समय के बाद हम तीन साल प्रॉफिट में ही रहेंगे, लेकिन नहीं रहे तो बहुत सारे तरीके हैं। किसी भी तरह से हम, हमारे पास फ्यूचर के सारे प्लान्स हैं और किसी भी तरह से हम फेल ना होने के हमारे पास रीजन भी हैं कि हम नहीं हो सकते हैं, और किसी भी तरह का हमारे पास कर्जा नहीं है कंपनी के ऊपर, हमें किसी को कर्जा नहीं देना है, हमें किसी को इंटरेस्ट नहीं देना है। तो ये चीजें हैं दोस्तों। तो आप सोच सकते हैं कंपनी के ऊपर ना कोई कर्जा है, कंपनी को ना ही कोई इंस्टॉलमेंट पे करनी है, ना ही कंपनी के ऊपर किसी भी तरह का कोई जवाबदा-, जवाबदारी है। तो कंपनी अपना काम कर रही है, कंपनी अलग अलग एक्सपोज में भाग ले रही है। तो मेरी ये रिक्वेस्ट है आप सभी लीडर्स से, आईपीओ के लिए ज्यादा प्रेशर ना दें, क्योंकि हर दूसरा क्वेश्चन आईपीओ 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 का आता है। तो ये क्लियर मैंने आपको बताया, समय लगेगा, समय दीजिए, पहला प्रोजेक्ट तो बनने दीजिए, उसके बाद देखिए क्या पता कौन बड़े-बड़े इन्वेस्टर आ जाएं या फिर बड़ी-बड़ी कंट्रीज जो है हमसे संपर्क करें, यूरोप की कंट्रीज होगी जैसे, तो बहुत सारी चीजें हैं, थोड़ा सा समय दीजिए। रियल और जेन्युइन प्रोजेक्ट है, रियल टेक्नोलॉजी आप सभी को पता है फ्यूचर में हवा से ही बिजली बनेगी, कितनी अच्छी टेक्नोलॉजी है दोस्तों। आप सभी समझते हैं इसको कि एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जो हवा से इस तरह से बिजली बनाएगी कि हमें डायरेक्ट घरों में जो है बिजली बिजली मिलेगी। हमारे रेजिडेंशियल एरिया में, गवर्नमेंट ऑफिस में, प्लेसेस में, हॉस्पिटल्स में, और मतलब गवर्नमेंट की कोई भी बिल्डिंग में, मतलब कोई भी रियल एस्टेट अथॉरिटी के ऊपर डिपेंड करेगा कि वो क्या बना रहा है। और डेनिस जी हमारा जो ये टर्बाइंस है, हमारा जो ये weter project का लाइसेंस है, वो खरीद सकते हैं और वहां पर जो है बिजली को ले सकते हैं। दूसरी चीज ये है कि जो भी इन्वेस्टर हमारे पास आएगा, अभी उसको इस चीज का भी बिलीव नहीं हो रहा है कि जो भी वो हमें जो इलेक्ट्रिसिटी की डिमांड देगा तो हम उसको डबल इलेक्ट्रिसिटी देंगे। वेबसाइट के ऊपर आप देखेंगे ना, we provide 200% of electricity of their needs. तो जो भी उसकी रिक्वायरमेंट होगी उसकी डबल इलेक्ट्रिसिटी हम उसको देंगे। तो ये भी सामने वाले को जब हम बताते हैं, denis tiaglin जी ने खुद कहा है कि, कि उसको ये विश्वास नहीं हो रहा, लेकिन हम उस वो दे सकते हैं। अगर वो वन मेगावाट, वन मेगावाट की रिक्वायरमेंट अगर वो करते हैं तो हम उनको टू मेगावाट देंगे। इस तरह से टू मेगावाट की अगर किसी की नीड है, रिक्वायरमेंट है, तो फोर मेगावाट हम दे सकते हैं। तो जो भी इलेक्ट्रिक इंजीनियर्स हैं या इस डिपार्टमेंट में काम करते हैं तो उनको पता है वन मेगावाट, टू मेगावाट बहुत बड़ी, बहुत ज़्यादा मतलब इलेक्ट्रिसिटी होती है। और मुझे थोड़े से मेरी टीम में हाइड्रो, हाइड्रो पावर मतलब पानी, पानी से जो बिजली बनती है, तो वन मेगावाट का जो पानी के ऊपर हम ये बनाते हैं बिजली बनाने के लिए, उसकी कॉस्ट लगभग पता नहीं दो करोड़ या बीस करोड़ के, बीस करोड़ के आसपास या दो करोड़, पता नहीं भूल गया, मतलब करोड़ों में है। वन मेगावाट जो बिजली बनेगी वो करोड़ों में बनती है, ठीक है। तो वो बहुत ज्यादा मतलब बिजली होती है। तो इसी तरह से डेनिस जी बोल रहे थे कि ये हमें बना के दिखाना पड़ेगा कि हाँ, हम किसी की जो डिमांड आई है उससे डबल इलेक्ट्रिसिटी हम दे रहे हैं। उससे क्या होगा, जो डबल इलेक्ट्रिसिटी मिल रही है कुछ सालों बाद जो भी इन्वेस्टमेंट उस रियल एस्टेट अथॉरिटी ने की है उस डबल इलेक्ट्रिसिटी को या तो वो सेल कर सकते हैं और वहां से जो है पैसा ले सकते हैं। कुछ सालों बाद उसका जो यहाँ पे उसने हमारा लाइसेंस खरीदने में पैसा लगाया है वो उनको वापस मिल जाएगा। तो इस तरह की चीजें हैं। तो ये चीज वो बोल रहे थे कोई भी रियल एस्टेट अथॉरिटी सुनती है तो कम विश्वास कर रही है, लेकिन जब बनेगी तो दुनिया देखेगी। एरोप्लेन जब तक नहीं बना था किसी ने विश्वास नहीं किया कि आदमी हवा में उड़ेगा। बहुत सारे सवाल थे, कैसे उड़ेगा भाई, ये थोड़ी था चेयर पे बैठ के उड़ेगा, अब चेयर एरोप्लेन में होगी, ठीक है। तो सभी लोग सोचते हैं कि आदमी ऐसे ही उड़ेगा जैसे सुपरमैन होता है, ठीक है। तो वो जब तक एरोप्लेन नहीं बना था तो तब तक चीजें क्लियर नहीं हुई, किसी ने विश्वास नहीं किया। तो आज आप देख रहे हैं, पहला पेटेंट जब हमें नहीं मिला था तो डेनिस जी बोल रहे थे, मैं जो किसी से भी बातचीत कर रहा था कोई विश्वास नहीं करता था। पहला पेटेंट मिला रशिया में, रशिया से इन्वेस्टर आए। जैसे जैसे दो तीन चार पांच पेटेंट मिले तो बाहर के इन्वेस्टर आने लग गए। और आज आप सभी मेरे साथ हैं। और डेनिस जी इंडिया से जो है बहुत ज़्यादा उनको लगाव है इंडिया के इन्वेस्टर्स से, जो है इंडिया के लिए उन मैंने इनविटेशन दिया है, इंडिया ज़रूर आएंगे। denis tiaglin जी इंडिया हंड्रेड परसेंट आएंगे दोस्तों, मैंने बातचीत की है। जैसे ही थोड़ा सा या तो पेटेंट मिल जाए या थोड़ा सा कुछ कुछ भी मूवमेंट जैसे ही होगी तो आप सभी से आ, हम आप सभी की रिक्वेस्ट पे मैंने उनको बोला था और वो हम denis tiaglin जी को इंडिया में ज़रूर बुलाएंगे। और आ, तो ये था दोस्तों डिविडेंड और आईपीओ से रिलेटेड। डिविडेंड आईपीओ से पहले ही मिलना स्टार्ट होगा, कंपनी प्रॉफिट्स अपना शेयर करना स्टार्ट कर देगी, आईपीओ में समय लगेगा, डेफिनेटली हमारा आईपीओ जरूर आएगा दोस्तों। उसी के लिए तो हमने इसमें इन्वेस्टमेंट की है, उसी के लिए हम सब यहाँ पर आए हैं, पैसिव इनकम के लिए आए हैं, पैसिव इनकम डिविडेंड से हमें मिलेगी। वियतनाम के प्रोजेक्ट की बात होगी, सऊदी अरेबिया के प्रोजेक्ट की बात होगी, बिजली स्टोर कैसे करेंगे ये बात होगी, और आइडिया कहाँ से मिला ये बात होगी, और कितनी इलेक्ट्रिसिटी हम जनरेट कर सकते हैं, ये सवाल और था कोई, मतलब जो इसकी नॉलेज थी इस डिपार्टमेंट की, तो ये भी मैंने पूछा था। ये डेनिस जी ने बोला कि हम कितनी भी इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर सकते हैं, ये जो हमारा लाइसेंस परचेज कर रहा है ये उनके ऊपर डिपेंड करता है कि उनको कितनी इलेक्ट्रिसिटी चाहिए। ठीक है, एक ये क्वेश्चन हो गया। और कितने लाइसेंस सेल होने पे हम आईपीओ में जाएंगे, एक ये सवाल था। तो ये भी सवाल ये है कि आईपीओ में जाने के लिए लाइसेंस सेल, लाइसेंस की आ, मतलब काउंटिंग जरूरी नहीं है, आईपीओ का अलग क्राइटेरिया है, उसके लिए कंपनी जाएगी। बाकी लाइसेंस सेल होते रहेंगे धीरे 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 धीरे, मतलब लाइसेंस सेल होंगे। अच्छा, वेबसाइट पर जब आप जाएंगे तो वहां पर आपने देखा होगा एक सौ सत्तर या कितने लाइसेंस सेल होने पे शेयर की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो रेगुलर हमारे शेयर्स की वैल्यू बढ़ रही है। तो ये है। अब थोड़ी सी चीजें बेसिक जो लोग कम्युनिटी बना रहे हैं उनके लिए, या फिर जो इन्वेस्टर्स हैं, कंपनी में लोग बार बार पूछते हैं कितनी स्टेज है, कितनी स्टेज है। WETER कंपनी में स्टेज नहीं है, इस तरह की अलग क्राउड इन्वेस्टिंग वाली कंपनीज हैं, जो उन सभी, आप सभी उनके इन्वेस्टर हैं, मैं भी उनका इन्वेस्टर हूँ, मेरे पास भी शेयर है। तो WETER कंपनी में स्टेज नहीं है। अब आप देखेंगे रेगुलर इसके शेयर का प्राइस बढ़ता रहता है, बढ़ता रहता है, बढ़ता रहता है, जैसे जैसे लोग परचेज कर रहे हैं। तो स्टेजेस नहीं है, पंद्रह परसेंट शेयर ही कंपनी सेल करेगी। जैसे पंद्रह परसेंट शेयर सेल हो जाएंगे आपको शेयर नहीं मिलेंगे। तो ये चीज क्लियर होगी। स्टेज कब चेंज होगी, अब स्टेज चेंज होने का मैटर भी जा चुका है दोस्तों, क्योंकि जैसे जैसे सेल की परचेजिंग हो रही है, जैसे जैसे हमें लाइसेंस मिल रहा है, ऑटोमेटिकली शेयर का प्राइस बढ़ता चला जा रहा है। आप हर दस दिन या पंद्रह दिन में देखेंगे डेली तो आपको फर्क ज्यादा मिलेगा नहीं, लेकिन उस समय कुछ पॉइंट्स आपको बढ़, बढ़े हुए जरूर मिलेंगे। तो रेगुलर ये बढ़ता चला जाएगा। स्टेजेस WETER कंपनी में नहीं है, हर प्लान एक जैसा नहीं होता है, तो किसी भी प्लान को आप कंपेयर ना करें। बाकी जो क्राउड इन्वेस्टिंग प्रोजेक्ट है वो भी बहुत अच्छे हैं, वो कंपनियां भी काम कर रही हैं, उनका अपना अलग प्लान है, अपना अलग प्लान है, कितने लेवल की इनकम मिलती है, उनमें कुछ लेवल होते हैं, अपने यहाँ तो अनलिमिटेड लेवल की इनकम होती है। तो ये सारी चीजें हैं जो लोग कम्युनिटी बना रहे हैं।
अब उनके बारे में बातचीत करते हैं दोस्तों। देखिए दो तरह के लीडर हैं अभी, एक वो हैं जो सिर्फ इन्वेस्टर हैं जिन्होंने शेयर परचेज किया, मुझे कम्युनिटी नहीं बनानी है, बच्चों के लिए अपने फ्यूचर के लिए शेयर्स को रखा है, आराम से रखिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जो लीडर्स अब कम्युनिटी बना रहे हैं उनके लिए क्या है, जो लीडर्स जो कम्युनिटी बना रहे हैं बहुत सारे अपडेट्स और कुछ कुछ चेंजेस आने वाले हैं। सबसे बड़ा चेंज दो दो क्वेश्चन है। सबसे पहले तो एक तो सर्टिफिकेट को लेकर कि अपनी इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल की अब नहीं मिल रही है, तो सर्टिफिकेट के ऊपर कंपनी काम कर रही है, समय लगेगा और थोड़ा सा समय लगेगा दोस्तों, दो से तीन महीने। तो तीन महीने तक आप लोग वेट कीजिए। सर्टिफिकेट के बारे में भी बहुत सारे सवाल आते हैं, सर्टिफिकेट कब मिलेगा, सर्टिफिकेट कब मिलेगा, तो कम से कम तीन महीने आप लोग वेट कीजिए सर्टिफिकेट के बारे में, जरूर मिलेगा, हंड्रेड परसेंट मिलेगा और मतलब कुछ अलग ही सिस्टम मिलेगा, बहुत कुछ मिलेगा आपको इस बार। जो आपको ना अपना जो इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल की आएगी उसमें बहुत बहुत सारी और भी अपडेट्स आपको मिलेंगी, तो वो आपको जरूर मिलेगा। एक चीज है नॉमिनी, नॉमिनी का ऑप्शन नहीं है अभी, तो नॉमिनी का ऑप्शन भी ऐड किया जा रहा है, तो नॉमिनी का ऑप्शन भी आपको मिलेगा। उसके बाद जो लीडर्स यहाँ पर काम कर रहे हैं, कम्युनिटी बना रहे हैं, टीम बना रहे हैं, तो उनके लिए जो है और भी अच्छा कुछ आ सकता है। डिटेल्स नहीं है अभी, जैसे ही डिटेल्स आएंगी तो मैं आपको बताऊंगा। जूम मीटिंग्स में बने रहिए कंटिन्यू। तो ये कुछ अपडेट्स थी। नॉमिनी का भी बहुत ज़्यादा सवाल पूछा जाता था कि जो नॉमिनी ऐड करवाइए, नॉमिनी तो ज़रूर होना चाहिए, हर जगह नॉमिनी होता है, तो नॉमिनी कंपनी ऐड कर रही है। और नॉमिनी में भी आ, मतलब ऐसा नहीं कि एक नॉमिनी, आपके दो बच्चे हैं, तीन बच्चे हैं, या फिर आपके जैसे मिसिज है और बच्चे हैं, उनमें आप परसेंटेज दे सकते हैं, जैसे फिफ्टी परसेंट वाइफ को और दो बच्चे हैं तो पच्चीस पच्चीस परसेंट दोनों बच्चों को। तो मुझे उम्मीद करता हूँ सभी लीडर्स को खुशी हुई होगी। नॉमिनी सभी लीडर्स को चाहिए था, सभी को नॉमिनी चाहिए था और होना भी चाहिए, कंपनी को ही पता है। तो ये देखिए दोस्तों, जैसे जैसे कम्युनिटी हमारी बनी है अभी, इसके ऊपर कंपनी पिछले छह महीने या दस महीने से काम कर रही है। ये जो नई वेबसाइट आ रही थी उसके ऊपर दस महीने से काम कर रही है। अभी आपके सामने वेबसाइट आई, उसमें धीरे धीरे और फीचर्स फीचर्स ऐड होंगे। नॉमिनी के ऊपर जैसे बोला था कि हम नॉमिनी देंगे, फिर हमने सजेशन दिया था कि आप ये जो मैंने आपको बताया ना कि अलग अलग परसेंटेज के हिसाब से अगर आप दे दें, बैंक में भी हर जगह ऑप्शन होता है, परसेंटेज के हिसाब से अगर आप दे दें तो ये बहुत अच्छा रहेगा, लीडर्स भी खुश होंगे और अपनी प्रॉपर्टी को, क्योंकि ये एक एसेट है, ये भी आपकी एक प्रॉपर्टी है। जैसे आप प्लॉट खरीदते हैं और जो चीजें होती है, ये भी दोस्तों आपकी एक प्रॉपर्टी ही है, इसको एज ए प्रॉपर्टी आप लेके चलिए, तो इस प्रॉपर्टी को भी आप डिवाइड कर सकते हैं। मदर को इतने दिए, वाइफ को इतने दिए, बच्चों को इतना परसेंटेज दिया, तो इस तरह से आप डिवाइड कर सकते हैं। तो ये बहुत ही अच्छा अपडेट होगा आप सभी लीडर्स के लिए, और सुन के आपको खुशी भी हुई होगी, क्योंकि लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट है, दस साल, बीस साल, तीस साल, पचास साल तक WETER कंपनी रहने वाली है, तो ये चीज़ जरूरी है आप सभी के लिए, हमारे लिए भी जरूरी है। और उससे पहले क्या बताया था, उससे पहले क्या था, एक तो ये नॉमिनी का था और एक और चीज़ जो लीडर्स के लिए मैंने बताई थी, तो वो दोनों चीज़ें, हाँ सर्टिफिकेट, सर्टिफिकेट, सर्टिफिकेट में भी इस तरह की और भी चीज़ें आपको मिलेंगी और अच्छा सर्टिफिकेट मिलेगा। इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल की हम इसको बोलते हैं, जिसमें डिजिटल सर्टिफिकेट मिलता है, क्यूआर कोड मिलता है, मिलता था, मतलब जो हमारा पुराने इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल की आती थी, तो सब कुछ एडवांस था। अब और भी कुछ एडवांस फीचर्स के साथ वो आएगा, उसके ऊपर काम चल रहा है, अभी नहीं पता है, जैसे ही पता लगेगी आपको इंफॉर्मेशन दी जाएगी। तो दोस्तों ये कुछ इंफॉर्मेशन थी मेरे पास आप सभी के लिए। उम्मीद करता हूँ आप सभी को पसंद आई होंगी, सभी खुश होंगे। दुबई में मैं हूँ, कंपनी के एम्प्लॉय हैं, सब कुछ है, तो यहाँ से कंपनी के थ्रू ये इंफॉर्मेशन आ रही है, ना कि मेरे थ्रू। और आप सभी की तरफ से मैंने डेनिस जी को रिक्वेस्ट की है आने के लिए, सभी की तरफ से उनको बधाई दी है, उन्होंने भी आप सभी को बधाई दी है, जितने भी हमारे शेयर होल्डर्स हैं सभी को बधाई दी है, आश्वासन दिया है कि थोड़ा सा वेट कीजिए, थोड़ा सा समय और दीजिए, कंटिन्यू काम कर रहे हैं। अभी भी वियतनाम ही चले गए हैं वो, क्योंकि एक्सपो चल रहा है वियतनाम में, और उसकी फोटो वीडियो आपको जरूर मिलेंगी। नहीं मिल रही है तो आपको अपडेट्स नहीं मिल रहे हैं तो आप मुझे मैसेज कीजिए, मैं आपको अपडेट्स भेज दूंगा। तो इस तरह से रेगुलर काम चलता रहता है। रेगुलर जूम मीटिंग्स हमारी स्टार्ट हो गई हैं। डेली जूम मीटिंग्स हम नहीं करते हैं क्योंकि दोस्तों WETER देखिए लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट है, इसमें डेली अपडेट्स नहीं आती हैं, या फिर डेली हम आ, मतलब डेली जूम मीटिंग में आप एक ही चीज़ को बार बार सुनेंगे तो अच्छा भी नहीं लगता। हफ्ते में दो जूम मीटिंग, तीन जूम मीटिंग हम कर रहे हैं, आपस में बातचीत करते हैं, इसकी इन्फॉर्मेशन ले रहे हैं, तो वो इनफ है, काफ़ी है। बहुत सारे काम आपके पास होंगे उनमें आ, मतलब वो भी चीज़ें हैं, और समय भी बहुत कीमती है सभी लीडर्स का, तो बार बार डेली एक ही चीज़ को हम रिपीट करते रहेंगे, करते रहेंगे, करते रहेंगे तो वो अच्छा नहीं है। तो इस तरह से ये है दोस्तों, आप सभी के सवाल अगर किसी के हों तो आप जो है हैंड रेज कीजिए, बातचीत कीजिए, जो भी सवाल आपको पूछने हो पूछिए। विनय जी हैं रेलवे डिपार्टमेंट से, डॉक्टर गणेश लाल जी हैं जम्मू से, दीप शुक्ला जी कानपुर से हैं, दिलीप प्रधान जी उड़ीसा से हैं, दयानंद जी गोवा से हैं, दयाशंकर त्रिपाठी ये भी हैं, विपिन कुमार जी हैं पंजाब से हैं, और आर्यन धांधी आपको नहीं जानता हूँ, अनिल सिंह जी वाराणसी हैं शायद, अब्दुर अब्दुर जी हैं वाराणसी से, ए के सिंह, अनिल कुमार सिंह होंगे, ये भी वाराणसी से हैं, ठीक है ठीक है। जयप्रकाश जी हैं, ओके जयप्रकाश जी, जितेंद्र विश्वकर्मा जी हैं शायद, ये यूपी वाले जितेंद्र जी हैं, करतार सिंह जी हैं पंजाब से, विनायक जी हैं छत्तीसगढ़ से, online smart income Parvinder ji हैं, परविंदर मलिक यूपी से हैं, ठीक है ओके। प्रकाश सिन्हा जी हैं बिहार से हैं, ठीक है। राकेश जी हैं और सभी ठीक हैं सभी। सचिन जी हैं पुणे से, वही होंगे क्योंकि सेम नाम सचिन और ये मतलब बहुत ही कॉमन नेम है। तरुण पटेल जी हैं एमपी से, झांसी से हैं त्यागी जी, नवीन त्यागी जी हैं शायद, वेद नारायण जी हैं।
डॉक्टर रॉय कहाँ है? डॉक्टर रॉय भी तो थे, डॉक्टर रॉय दिल्ली से डॉक्टर रॉय थे, ठीक है, शायद चले गए हैं। हैंडरेज यहाँ पर हो गए हैं और सागर जी आपको अनम्यूट का ऑप्शन भेजा मैंने, सागर शर्मा जी एमपी से जी। सागर शर्मा जी, जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद,
जय हिंद सर। सर जय हिंद। सर मेरे सभी लीडरों को मेरा नमस्कार सर।
नमस्कार नमस्कार जी।
मेरा एक सवाल ये था, WETER शेयर के सामने ही जो हमारा अभी वैल्यू दिखाता है डॉलर में, WETER शेयर के जो हमने परचेज कर रखे हैं, तो उसमें जो वैल्यू दिखा रहा है कि मतलब इतने डॉलर हो गया समझ लो, इसकी अभी की, मतलब कीमत समझ लो, तो उसके नीचे जो प्राइस आता है कि अभी पर शेयर कितना वैल्यू है मतलब इसका, तो कभी वो पीछे में देखा तो 99 था, मतलब 0.99 सेंट था मतलब डॉलर में, सेंट में, तो अभी वो दिखा रहा है 0.15 110 ऐसे ये अप डाउन मतलब इसका बताएंगे सर कैसे है ये मतलब?
हाँ हाँ। हम्म हम्म। अ, जो आपने शेयर परचेज की उनके सामने जो वैल्यू दिखाते हैं
हाँ जी, हाँ जी, हाँ सर, सर
वन डॉलर तो वन डॉलर शेयर का प्राइस नहीं नहीं, आप वो क्वेश्चन मार्क जो क्वेश्चन मार्क पे क्लिक करते हैं तब आता है जो वो वो प्राइस देख रहे हैं क्या?
नहीं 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 वो नहीं देख रहा हूँ सर, पहले ही शो करता है सामने ना कि हमारे जो शेयर खरीद रखे हैं हमने, तो उसकी वैल्यू अभी इतना डॉलर है मान लो, है ना, वो शो करता है।
हाँ हाँ, आपने हाँ हाँ, आपने बहुत पहले खरीदे होंगे,
हाँ जी, हाँ जी, हाँ, बहुत पहले मैं काफी पहले खरीदा था,
लगभग दो साल। हाँ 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 हाँ, तो एक्चुअली क्या है उस समय,
तो उसके नीचे में दिखाता है मतलब पर शेयर का वैल्यू शायद ना वो जो जीरो पॉइंट नाइन नाइन था, और कभी कभी तो जीरो पॉइंट फाइव जीरो हो जाता है, कभी जीरो पॉइंट वन फाइव ऐसे, मतलब वो मैं समझना चाहता हूँ।
हाँ हाँ, वो शेयर का प्राइस, शेयर का प्राइस ऊपर नीचे चलता रहता है। आपने जब शेयर खरीदे थे, जैसे मान लिया सौ डॉलर के थे, आज उनकी वैल्यू लगभग पाँच सौ छह सौ डॉलर हो चुकी होगी, ठीक है।
हाँ जी, हाँ जी,
आज के हिसाब से अगर उतने शेयर, जैसे आपने पचास हजार शेयर खरीदे थे सौ डॉलर में, जब हम आए थे अट्ठावन हजार शेयर मिलते थे जी।
मेरे पास उस उन्नीस लाख शेयर है, उन्नीस लाख शेयर थे सर, मतलब मेरे पास है उस टाइम से पहले के।
हाँ वही मैं कह रहा हूँ, जब हम आए, हाँ तो आपने बिल्कुल स्टार्टिंग में लिए थे, तो हम आए थे तो सौ डॉलर में अट्ठावन हजार शेयर थे। आज सौ डॉलर में लगभग इकतीस हजार कुछ शेयर मिल रहे हैं, ठीक है। तो शेयर की वैल्यू बढ़ चुकी है।
हाँ जी,
इसी तरह से आपके शेयर की वैल्यू आज के समय के हिसाब से कितनी है वो आपको दिखा रहा है।
हाँ जी, हाँ जी, नहीं वो तो ठीक है, दिखा रहा है कि मैं अभी वो फाइव थाउजेंड कुछ समथिंग दिखा रहा है मतलब उसकी वैल्यू अभी, लेकिन उसके नीचे का एक प्राइस और रहता है, मतलब जो शायद पर शेयर का प्राइस है कैसे है वो, मतलब वो जान।
हाँ हाँ हम्म हम्म। नहीं नहीं, पर शेयर कम ही होगा। या तो आप एक काम कीजिए, आप मुझे स्क्रीनशॉट भेजिए, मैं आपको बताऊं, क्योंकि वहां तो हमें तो इतना ही दिखाता है।
ठीक ठीक सर, ठीक है
आप वन डॉलर जो बोल रहे हैं, वन डॉलर मुझे समझ में नहीं आ रहा कि वन डॉलर पर शेयर क्या है, वो मेरी नॉलेज में नहीं है। आप मुझे स्क्रीनशॉट भेजना, मैं देखता
सर, कोई बात नहीं, ठीक है सर, बाद में कर लेंगे। ठीक सर, ठीक, थैंक यू सर.
हूँ। Okay, thank you.
आर्यन जी, आपको आ, मैंने अनम्यूट का ऑप्शन भेजा है।
दलाल साहब नमस्कार।
नमस्कार नमस्कार आर्यन जी, नमस्कार, कैसे हैं?
सर मैं पूछना चाह रहा था कि है ना मतलब अब कितने परसेंट शेयर बिक लिए हैं?
हम्म
जैसे आपने बोला कि पंद्रह परसेंट शेयर कंपनी ने बेचने हैं
हम्म हम्म।
तो अभी कितने परसेंट शेयर बिक चुके हैं?
लगभग ग्यारह परसेंट के आसपास है, या फिर आप वेबसाइट पे जाएंगे ना, बिल्कुल होम स्क्रीन के ऊपर, वहां पर आपको दिखेगा ब्रैकेट में,
अच्छा जी। अच्छा जी। हम्म हम्म।
ठीक है। तो ये है, तो वहां पर आपको एग्जैक्ट मिल जाएंगे, क्योंकि वो कम ज्यादा होते रहता है।
ठीक है।
अब एग्जैक्ट मैं बोलूं कि पचास करोड़ उन्नीस लाख और ये मिल जाए, वो एग्जैक्ट वैल्यू तो याद रहती नहीं है। तो आप वहां जाकर देख लीजिए, परसेंटेज भी और एग्जैक्ट वैल्यू भी बिल्कुल होम स्क्रीन के ऊपर आपको दिख जाएगा जैसे आप लॉगिन करेंगे।
ठीक है सर, धन्यवाद। मैं यही क्वेश्चन लेके आया था।
जी जी, कहाँ से आर्यन जी आप?
आर्यन आर्यन गांधी सर, हरियाणा से।
कहाँ से? हरियाणा में? मैं भी हरियाणा से ही हूँ।
सोनी सोनीपत।
अच्छा अच्छा, मैं रोहतक से।
ठीक ठीक है दलाल साहब, ओके सर।
जी जी जी, ठीक है, okay okay, thank you. Vinesh Roy ji, Vinesh Roy ji, आपको अनम्यूट का ऑप्शन भेजा मैंने। विनेश रॉय जी स्क्रीन के ऊपर देखिए, आपको अनम्यूट का ऑप्शन भेजा। जी
यस सर, यस सर। जी सर नमस्कार सर।
नमस्कार नमस्कार, कैसे हैं?
सर जी ठीक है सर। आप तो सर दुबई में है अभी?
जी जी, दुबई अपने ऑफिस में हूँ, दुबई के ऑफिस में।
जी जी दिखा रहा है सर बैक ऑफ बैक में।
हाँ, ये कोई देखिए, ये वॉलपेपर नहीं है, कुछ लोग होते हैं जो अगर वॉलपेपर लगा लें तो वॉलपेपर नहीं है, ये अपना दुबई का ऑफिस है।
सर जी जी सर। हाँ सर बोलिए।
ये देखिए पीछे अपनी टीम काम कर रही है, सारा सब कुछ है सभी लीडर्स के लिए।
हाँ हाँ। जी जी।
जी।
जी जी। सर एक अ, मतलब कि जानकारी था सर, वो अ, न्यू न्यू जो साइट बनी है WETER का, उस साइट में जो जहाँ पे हम लोग बैलेंस सेक्शन में जाते हैं, तो भी आपका बोनस मिला हुआ है डाउनलाइन से, वो बोनस डायरेक्ट को ही हम दे पाते हैं।
हम्म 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 हम्म।
हमारा दो लेख तीन लेख डाउन में क्यों नहीं जाता है डायरेक्ट? हम चाहते हैं जैसे कि और सब में सुविधा होती है जैसे कि हम किसी और को मेरे जोन में कितनी कितनी भी लंबी लाइन हो, कितनी भी लंबी ब्रांच हो, हम वहां से रेफर कर दे डायरेक्ट, ऐसा नहीं हो पाता है।
नहीं नहीं, कर सकते हैं। अब आप चेक कीजिए वो ऑप्शन पहले क्या था, पहले सिर्फ डायरेक्ट का आया था, अब आप अपनी टीम में कहीं भी किसी को भी आप भेज सकते हैं। आप अब चेक कीजिए, आप वो ऑप्शन आ गया अभी।
थैंक यू सर, तो अच्छा इम्प्लीमेंटेशन किए हैं। Number one, number two sir एक चीज और बताइए, जैसे कि आ, अभी तो लाइसेंस सेल होगी तभी जाके हम लोग को बेनिफिट मिलेगा, और रही बात लॉन्ग टाइम में, लॉन्ग टाइम में जब आईपीओ आएगा तब डिविडेंड मिलेगा।
जी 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 जी
तो सर एक फिक्स किया होगा ना कितनी आमदनी उनके पास जनरेट होगी, उसका कितना परसेंट इन्वेस्टर को मिलेगा, वो तो कुछ फिक्स किया होगा।
जी। नहीं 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 अभी नहीं नहीं अभी अभी ये एग्जैक्ट कैलकुलेशन नहीं बता सकते हैं।
परसेंटेज क्या हुआ?
इसके बारे में मेरी कम बातचीत हुई है कि पर शेयर पर शेयर कितना डिविडेंड मिलेगा। अच्छा आप आपका जो सवाल था कि आईपीओ आएगा तब डिविडेंड मिलेगा, आईपीओ आएगा तब डिविडेंड नहीं मिलेगा।
हाँ।
डिविडेंड मतलब जो कंपनी का प्रॉफिट है वो पहले ही कंपनी शेयर होल्डर्स में शेयर करना स्टार्ट कर देगी। जैसे एक लाइसेंस बिका, दो बिके, तीन बिके, पांच बिके, तो वो उसको हम जो प्रॉफिट शेयर करेगी उसको हम बोनस भी बोल सकते हैं, डिविडेंड भी बोल सकते हैं। और आईपीओ फिर तो वो चलता ही रहेगा, ठीक है।
जी जी।
लेकिन एग्जैक्ट अभी कंपनी को भी नहीं पता है कि कितना आएगा।
अच्छा
अब रियल एस्टेट अथॉरिटी के ऊपर है ना, वो कितना बड़ा प्रोजेक्ट बनवा रही है।
हाँ।
जो रियल एस्टेट अथॉरिटी की कॉस्ट होती है बिल्डिंग बनाने की, उसका पांच परसेंट कंपनी चार्ज करेगी। अब क्या पता वो पांच सौ करोड़ का प्रोजेक्ट है, क्या पता वो एक हजार करोड़ का प्रोजेक्ट है, क्या पता बहुत बड़ा है वो दो हजार करोड़ का प्रोजेक्ट है।
जी जी। जी जी जी।
उसका पांच परसेंट कंपनी चार्ज कर, चार्ज करती है जो भी बिल्डर की कॉस्ट होती है, रियल एस्टेट अथॉरिटी की जो कॉस्ट होती है।
जी जी।
तो इस तरह से अभी कंपनी को इस ये एग्जैक्ट कैलकुलेशन नहीं है इसके लिए।
हंड्रेड परसेंट शेयर को सर कैसे कैसे परसेंटेज में डिवाइड किया गया है? जैसे पंद्रह परसेंट हम लोगों के लिए प्री आईपीओ, उसी प्रकार से कैसे कैसे डिवाइड किया है सर, थोड़ा एक बार फोकस कीजिए उस पर।
हम्म। नहीं किस और बाकी जो है इसमें पंद्रह परसेंट अपने लिए है, फिफ्टी वन परसेंट जो है अपने जो सीईओ हैं denis tiaglin जी उनके पास है। बाकी का जो बचा हुआ शेयर है वो कंपनी में जो जैसे अवेयरनेस आने के बाद बहुत बड़े बड़े जो इन्वेस्टर्स आएंगे, एकदम से जो शेयर खरीदेंगे, तो हैवी इन्वेस्टमेंट जो करेंगे उनके लिए वो हो सकते हैं।
जी।
और और भी कुछ चेंज हो सकता है, ये फिक्स नहीं है कंपनी की तरफ से, लेकिन अभी कंपनी का ये है कि लेकिन 51% हमारे डेनिस जी के पास ही रहेंगे, वो सेल नहीं करेंगे इससे ज्यादा।
टोटल शेयर की संख्या कितनी है सर?
टोटल शेयर की संख्या है अपनी 200 एग्जैक्ट आप वेबसाइट पे जाके देखिए आपको मिल जाएगी।
जी।
एग्जैक्ट कितनी है कैलकुलेशन आप, मैंने आपको बताया कि जैसे आप पूछते हैं भाई कितने शेयर पेंडिंग है, सेल रह गए, तो आप वेबसाइट के ऊपर आप जाइए, वहां पे आपको एग्जैक्ट वहां पर मिल जाएगी इंफॉर्मेशन।
अच्छा, okay sir, okay, thank you sir.
और बाकी नेक्स्ट वीडियो में जो यहाँ पर एक तो सागर जी ने क्वेश्चन पूछा था कि वो क्या है वन डॉलर जो दिखा रहा है, एक्चुअली मुझे समझ में नहीं आया। आपका ये सवाल है कि परसेंटेज जैसे,
सर वो वो जो जो अर्ली स्टेज में सर लिया था ना सर, वो सागर साहब का जो क्वेश्चन है वो सही पूछे हैं आपसे, वो
हाँ हाँ नहीं वो जैसे वैल्यू तो
उसका कंपेयर कर रहा अभी प्रेजेंट करंट स्टेज का।
हाँ वो मैं मैं चेक करूंगा एक बार। वो तो करंट स्टेज में तो जैसे वैल्यू दिखा रहा है, किसी ने एक हजार डॉलर के लिए तो पांच हजार डॉलर दिखा रहा
तो सर जानते हैं सर लगभग फोर फोर मल्टीपल में हम लोग ने बेनिफिट पाया है। जो बंदे हंड्रेड डॉलर का लिया था अभी करंट में उसका दिखा रहा है फोर हंड्रेड डॉलर के अप्रॉक्स। जो बंदे चार सौ डॉलर का लिया था वो सोलह सौ इक्यासी, सोलह सौ दिखा रहा है वहां पर, फोर टाइम्स ग्रोथ।
है। ये क्वेश्चन नहीं था सागर जी का, वो तो उनका भी एक हजार डॉलर तेरह सौ डॉलर का लिया था, पांच हजार डॉलर दिखा रहा। वो कहते नीचे कुछ वो बता रहे कोई ऑप्शन आ रहा है जहाँ एक शेयर की वैल्यू कभी पॉइंट डबल नाइन डॉलर, कभी वन डॉलर, कभी पॉइंट फाइव डॉलर दिखा रही है।
वो सर ग्राफ पे सर न्यू न्यू कोई आदमी न्यू अभी उठाने जाता है, बाय करने जाता है सर, तो ग्राफ पे पर शेयर वैल्यू दिखा रहा है वो ग्राफ के नीचे, तो वो इनके बारे में पूछे होंगे फिर ग्राफ के नीचे में
नहीं, वन डॉलर वन डॉलर तो हो नहीं सकती ना, वन डॉलर अगर वैल्यू हो।
नहीं नहीं वन पॉइंट में।
हाँ, तो वो point double nine point five बता रहे हैं, तो वो एक बार उनका स्क्रीनशॉट आएगा ना, क्या पता कुछ और चीज हो या फिर कंपनी की कुछ फ्यूचर में 2030 में के आसपास हमारी अप्रोक्सीमेट प्राइस हो सकता है, क्या पता वो हो, टर्म्स एंड कंडीशन ना पड़ी हो, तो मैं चेक करूंगा।
जी जी।
अच्छा, अभी ये जो नई वेबसाइट है ना, उसका बैकअप ऑफिस ट्रेनिंग या टेक्निकल ट्रेनिंग जिसको बोलते हैं, वो मैं लेकर आऊंगा, जहां पर आपको भाई शेयर कितने हैं, कितने पेंडिंग हैं, बैलेंस कहाँ देखते हैं, ट्रांसफर कैसे करेंगे और कंपनी की डिटेल कहाँ से मिलेंगी, मतलब सब कुछ मैं लेकर आऊंगा आप सभी के लिए, तो वो आप लोग बने रहिए।
जी
अभी क्या था, दुबई में सबसे मेन पॉइंट हमारा आईपीओ, डिविडेंड, वियतनाम का प्रोजेक्ट और ये चीजें जरूरी थी दोस्तों, वो तो हमें पता ही है, उसके लिए तो हम कर लेंगे जो मीटिंग, इंस्टॉलमेंट कैसे पे करेंगे, रजिस्ट्रेशन कैसे पे करेंगे, वो सब कुछ मैं आपके लिए लेकर आऊंगा।
जी जी।
लेकिन ये जो सवाल थे ये बहुत जरूरी थे, इसीलिए मैंने आप सभी से पूछा था। ठीक है जी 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 Bhuvanesh जी ठीक है, ओके।
Thank you sir. Okay.
विपुन जी, विपिन जी आपको भेजा है मैंने अनम्यूट का ऑप्शन।
सर वो नीचे जो शो कर रहा है ना वो zero point zero one dollar show कर रहा है।
अच्छा, नहीं वो बोल रहे थे पॉइंट डबल नाइन या फिर वन डॉलर, तो वो एक बार
सर प्लस, प्लस लिखा रहा प्लस का निशान है, plus zero point zero one dollar show one खुला। मैंने आपको भेजा, स्क्रीनशॉट भेजा मैंने आपको भी।
नहीं, क्या पता कहीं, क्या पता वो सागर जी ने कहीं कुछ कुछ और देखा हो, उससे अलग कुछ और उनको कुछ मिला हो, तो एक बार स्क्रीनशॉट जब आ जाएगा तो एक बार चेक करेंगे।
जब मैंने आप, मैं, मैंने अभी आपको भेजा वहाँ पे, क्यों मेरे ना डॉलर सोल को आया था, वहाँ पे मेरी जो वैल्यू शो कर, शो कर रही है वो one hundred seventy seven dollar show कर रही है जी।
जी जी जी।
तो उसके नीचे लिखा है plus zero point zero one.
हम्म हम्म
हाँ जी, ठीक है, zero point zero one dollar लिखा है जी, zero point zero one dollar, उसमें ना लिखा है पी एन एल
हम्म हम्म हम्म, जी जी जी।
जी, वो शो कर रहा है जी। तो सर यही क्वेश्चन है।
ये तो
हाँ जी देखो
इसकी फिर भी देखो, फिर भी एक बार उनका स्क्रीनशॉट भी आने दीजिए, अभी कोई भी स्टेटमेंट नहीं देंगे, एक बार चेक कर करते हैं। ठीक है, समझदार आदमी वो होता है जो दोनों पक्षों की बात सुनता है।
ठीक है जी जी सर, बिल्कुल जी, बिल्कुल राइट सर,
एक बार उन, उनका स्क्रीनशॉट आने दीजिए कि वो क्या पूछ रहे हैं, फिर एक बार अगली मीटिंग में हम इसके बारे में बातचीत कर लेंगे, क्या पता उनको मिसअंडरस्टैंडिंग हो।
ठीक है सर। सर थोड़ी दिक्कत आ रही है ना, अपना जो अपना जो अपना कहते हैं वो मेरा जो पर्सनल कोड है शेयर करना हो तो वो कैसे शेयर करते हैं जी, वो किसकी आईडी भरनी हो तो?
वो आपको वो वो आपको यहीं पर मिलेगा, ये जो आपने एक मिनट स्क्रीनशॉट भेजा है,
हाँ जी सर,
इसमें ये सबसे नीचे देखिए एडवर्टाइजमेंट प्रोग्राम, बिल्कुल सबसे नीचे एडवर्टाइजमेंट प्रोग्राम है। यहाँ पे जाएंगे तो यहाँ पर आपको बोलेगा कि आपका लिंक जनरेट करे, बस वहां से कॉपी करके भेज दीजिए।
हाँ जी। ठीक है सर, ठीक है जी।
ठीक है,
एडवर्टाइज प्रोग्राम आ गया। हाँ जी, get bonus, create an advertising link.
Yes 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 yes,
ठीक है सर, ठीक है जी, thank you जी।
यहाँ से आपका रेफर लिंक जनरेट हो गया तो अपना, अपना कर, ठीक है।
ठीक है जी सर, thank you.
और सभी लीडर्स को बता दूं, जो भी लीडर्स हैं मल्टीपल अकाउंट्स ना लगाएं। मल्टीपल अकाउंट्स बहुत ज़्यादा लीडर्स जो है बहुत ज़्यादा मल्टीपल अकाउंट्स लगाते हैं, उसके ऊपर कंपनी ने काम करना स्टार्ट कर दिया है। और जितने भी लीडर्स हैं कि पाँच दस मल्टीपल अकाउंट्स लगाए हैं, फिर टीम बना रहे हैं, तो ये थोड़े से ठीक प्रैक्टिस नहीं है। बैंक में आपने देखा होगा जो गवर्नमेंट है वो बैंक की सुविधा आपको देती है कि आप उसमें अपना पैसा जो आप कमाते हैं वो रख सके, लेकिन आप मनी लॉन्ड्रिंग जब करना स्टार्ट कर देते हैं तो गवर्नमेंट आपको पकड़ती है। तो उसी तरह से यहाँ पर कंपनी ने आपको जो सिस्टम दिया है, बहुत सारे लीडर्स बोलते हैं जी कंपनी ने सिस्टम दिया है, क्या हो गया, पांच लगाए आईडी या पंद्रह लगाए, क्या प्रॉब्लम है। तो ये बैंक है, बैंक में आप पैसा डालते हैं, आप एक करोड़ रखें या दस करोड़ रखें या सौ करोड़ रखें, बैंक तो पैसा डालने के लिए बैंक है ना, अकाउंट आपका, ठीक है। तो उसमें आप इस तरह के आर्गुमेंट नहीं कर सकते, वहां पर भी प्रॉब्लम है, गवर्नमेंट की भी कुछ लिमिटेशन है, उसे उसी तरह कंपनी होती है, तो कंपनी को सिस्टम, कंपनी का जो सिस्टम है सिस्टम से काम करें। मल्टीपल अकाउंट्स वाले जो लीडर्स हैं उनको मैं बोलना चाहूंगा थोड़ा सा ध्यान रखें, फ्यूचर में आपको प्रॉब्लम हो सकती है। और इसीलिए कंपनी ने ये जो नई वेबसाइट लेकर आई, ईमेल आईडी का ऑप्शन बंद किया है, क्योंकि ईमेल आईडी आप दो चार पाँच दस कितने भी ईमेल आईडी बना लेते थे, और अभी इसीलिए फ़ोन नंबर से लॉगिन स्टार्ट किया है। तो वो जेन्युइन लीडर्स थे जो जेन्युइनली काम कर रहे हैं, मल्टीपल अकाउंट्स पे काम नहीं कर रहे हैं, तो उनको प्रॉब्लम हो रही थी। ये फ्यूचर में
हाँ जी सर, अभी मोबाइल नंबर से हो रहा है। हाँ जी, अभी मोबाइल से चल रहा है जी।
हाँ हाँ हाँ, ये ईमेल आईडी से क्या था विपिन जी, वो पांच पांच अकाउंट बनाए, दस अकाउंट बनाए, फिर टीम स्टार्ट कर रहे हैं, तो वो थोड़ा सा गलत प्रैक्टिस है।
ठीक है जी, ठीक है। वो तो गलत बात है, वो तो गलत है जी, वो तो गलत है जी, बिल्कुल।
हाँ गलत है वो, आप समझिए, लेकिन फिर भी कुछ लीडर्स आर्गुमेंट कर रहे हैं कि क्या हो गया, कंपनी ने तो ऑप्शन दिया है, ये है वो, तो ऑप्शन मैंने आपको बताया गवर्नमेंट ने भी दिया है, बैंक में आप अकाउंट ओपन कर सकते हैं, लेकिन उसमें आप पचास करोड़ रुपए एकदम से ट्रांसफर नहीं कर सकते कि, किसी को भी। और फिर आप गवर्नमेंट को आप रिप्लाई दो कि जी अकाउंट तो पैसा डालने और भेजने के लिए होता है ना, इसमें हम चाहे सौ रुपये भेजें या सौ करोड़ भेजें, क्या प्रॉब्लम है। <laughs> तो
वो तो एक नाम पर एक अकाउंट खुलेगा, एक नाम के ऊपर एक बनेगा ना।
हाँ अकाउंट एक ना वही है तो, लेकिन इसी तरह एक फोन नंबर पे एक अकाउंट,
जी जी। हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल जी।
हाँ तो ये है, ठीक है। तो ठीक है, और अभी ठीक है विपिन जी, संजय दुबे जी, संजय दुबे जी बताइए कैसे हैं, आपको अनम्यूट का ऑप्शन भेजा है मैंने।
हाँ जी सर नमस्कार।
नमस्कार
सर ये
संजय जी, एक एक मिनट वेट करेंगे।
ओके।
जी संजय जी बताइए कैसे हैं?
बढ़िया है सर।
जी जी जी।
सर जी मैं बोल रहा था कि नवंबर महीने में जो ऑफर आई थी ना कि आप जो शेयर ले रहे हैं उसका फिफ्टी परसेंट कंपनी आपको एक्स्ट्रा शेयर दे रही है।
जी जी जी।
तो उस टाइम में जो मैंने आईडी ली थी तो पहला महीना तो मेरा उसका फिफ्टी परसेंट आया, दूसरा महीना वाला फिफ्टी परसेंट जनरेट नहीं हुआ है।
हम्म हम्म। नहीं अ, आ, आपने जो इंस्टॉलमेंट पे की थी उसकी
हाँ यस।
वो उसी महीने के लिए था। एक्चुअली वो क्या था कि आप सिर्फ उसी महीने में जो लेंगे ना तो उसका फिफ्टी परसेंट आपको आएगा।
हाँ। हाँ। अच्छा अच्छा।
हाँ, उस महीने में चाहे आप इंस्टॉलमेंट में लें, चाहे वन टाइम में लें, वन थाउजेंड डॉलर का पैकेज लें, दस हजार का, उसी महीने में जो आप पे करेंगे ना पैसा, तो उसमें जो शेयर है तो फिफ्टी परसेंट एक्स्ट्रा मिलेंगे, उसके बाद नहीं मिलने वो।
फिफ्टी इसका फिफ्टी है। अच्छा अच्छा, यही क्लियर नहीं था।
जी जी जी, आपकी इंस्टॉलमेंट भी पेंडिंग है एक।
अरे वो ठीक है, आप इंडिया ही उसके बाद हो जाएगा।
<laughs> मैं इंडिया वो एकदम से यहाँ आना हो गया और अ, रह गया हूँ।
कोई बात नहीं, कोई बात नहीं।
जी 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 जी, ठीक है ठीक है।
ठीक है, और भी और भी आईडी लगी है, उनका भी पेमेंट करवाना है।
जी जी जी, बिल्कुल बिल्कुल, मैं अ, आ जाऊंगा, दो दिन बाद में आऊंगा, बीस तारीख के आसपास, बीस इक्कीस को मैं आपको मैसेज डाल दूंगा।
ठीक है ठीक है, आप मेरे को मैसेज कर दीजिएगा, मैं आपसे कांटेक्ट कर।
जी जी जी।
ठीक है सर।
ठीक है ठीक है दोस्तों, तो ये आप सभी के लिए था, काफ़ी समय हो चुका है और आप सभी लीडर्स ने अपना समय दिया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका मैसेज डेनिस सर को मैंने पहुंचा दिया है, डेनिस सर ने भी आपके लिए जो है शुभकामनाएं भेजी हैं और रेगुलर वो काम कर रहे हैं। खुद इस समय वो वियतनाम में गए हुए हैं, एक्सपो में एक्सपो में भाग ले रहे हैं, फिर वहां पर बातचीत करेंगे। एक पूरी टीम हमारी काम कर रही है, उसके बाद अलग अलग कंट्रीज के एक्सपो की वो तैयारी कर रहे हैं। तो अभी बता रहे थे बहुत सारे एक्सपोज में WETER कंपनी भाग लेने वाली है। एक्सपो में भाग क्यों लेगी, एक्सपो में भाग लेने से क्या फायदा है, ये मैं आपको बता चुका हूँ, बार बार रिपीट करने की जरूरत नहीं है। और इसी तरह से काम करते रहिए दोस्तों, रियल और जेन्युइन प्रोजेक्ट है हमारे जो ठीक है। टोटल नंबर ऑफ शेयर्स तीन सौ चौदह मिलियन मिलियन। तो इसके जो पंद्रह परसेंट शेयर हैं उसकी वैल्यू आपको होम स्क्रीन के ऊपर दिखेगी। उसको कैलकुलेशन करना मेरे बिलियन और मिलियन में वो आप सभी को पता है, थोड़ी सी मुश्किल है। वेबसाइट के ऊपर आप ऊपर जाकर आप देख लीजिए कितने पेंडिंग है। तो पंद्रह परसेंट शेयर जब इसके बिक जाएंगे तो इसके शेयर आप लोग नहीं खरीद सकते हैं। तो ये मैसेज आप जरूर टीम में दीजिएगा। और इस समय ये दुबई से मीटिंग थी, नेक्स्ट मीटिंग हम करेंगे अब इंडिया आने के बाद। और अभी और कुछ मैं अपडेट्स लेता हूँ और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। ये एक मिनट, weter project अभी काफ़ी लीडर्स जा चुके हैं, ये आप देख सकते हैं हमारा weter project है। और ऑफिस बहुत ही खूबसूरत है। वहाँ पर denis tiaglin डॉट कॉम यहाँ पर ये दिखाया गया है, बताया गया है denis tiaglin डॉट कॉम। ये डेनिस सर की कार है, देखिए मर्सिडीज, बहुत ही खूबसूरत मर्सिडीज बहुत पसंद है डेनिस सर को, मर्सिडीज ब्रांड से बहुत प्यार करते हैं। अभी वियतनाम में गए हुए हैं तो यहाँ पर हैं। ये एक और मर्सिडीज है, कंपनी में जितने भी गेस्ट वगैरह आते हैं उनके लिए ये वैसी है, लंबी जो कार होती है ना हमारी, उस तरह की। और एक ये हमारी फॉर्च्यूनर जैसी, इंडिया में तो हमें फॉर्च्यूनर ही पता है, एक ये है, ठीक है। तो सारी जो है मर्सिडीज की कलेक्शन है यहाँ पर, ये आप देख सकते हैं, बहुत ही हैवी, बहुत ही हैवी कार है, ठीक है। यहाँ पर जिम है, हमारे कंपनी के जितने भी एम्प्लॉय हैं अभी एक्सरसाइज कर रहे हैं, आप सभी को पता है डेनिस सर स्पोर्ट्स से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। ये IT team है जो वेबसाइट वगैरह आप देख रहे हैं, ये जो खड़े हैं, क्रिस्टीना है, यूरी है, विद द लुक क्या नाम है, विद, मतलब थोड़ा सा प्रोनाउंसिएशन में है। तो ये है, ये हमारा यहाँ पर एक्सपो में जब हम जाते हैं तो इसको पूरा ले जाते हैं। अच्छा, गोरोड, गोरोड के बारे में मैं वीडियो बना रहा हूँ आपको। गोरोड जो सिटी है, ये गोरोड सिटी है, इसकी कंप्लीट इंफॉर्मेशन बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में मैं आपको दूंगा। ऑफिस रहेगा वो, ये ऑफिस है जहाँ पर बैठकर टीम, एक टीम यहाँ पर काम करती है, दो ऑफिस वहाँ पर है, नीचे एक, एक ये ऑफिस देखते हैं, एक वो ऑफिस देख रहे हैं, अभी काम कर रहे हैं। आपको डेनिस, डेनिस सर के बेटे से मिलवाता हूँ। डेनिस सर का बेटा भी बड़ा हो गया है, पूरा काम संभाल लिया है उन्होंने। ये हमारी टीम है, ये आप देखिए आईटी टीम काम कर रही है। ये हमारे छोटे डेनिस हैं, स्मॉल डेनिस, ये स्मॉल डेनिस सर के बेटे हैं, small Denis,
Small things.
little little Denis. Actually इनका नाम है मैथवे, मैथवे टियगलिन। तो ये भी काफ़ी अपना काम करते हैं, बहुत अच्छे फोटोग्राफर हैं। तो अभी डेनिस सर नहीं है तो ये ऑफिस को ये थोड़ा सा देखते हैं इधर। तो दोस्तों ये था पूरे इंडिया की टीम है, इंडिया है या हेलो इंडिया।
Yeah, India. Hello, India.
<laughs> तो तो ठीक है दोस्तों, ये सब कुछ था आप सभी के लिए। बहुत बहुत धन्यवाद ये मीटिंग अटेंड करने के लिए। इसकी रिकॉर्डिंग आपको फेसबुक के ऊपर मिलेगी, फेसबुक के ऊपर आप देख सकते हैं, क्योंकि मैंने जो बातें बोली हैं कंपनी की तरफ से वो रिप्लाई है, मेरी तरफ से मत समझिएगा। कंपनी के से जो मैसेज आता है वही मैं आपको पास करता हूँ, मेरी तरफ से भी कुछ भी मैं आपको बताना कुछ भी नहीं बताता हूँ, क्योंकि थोड़ा सा चीज़ें ऐसी होती हैं कि कुछ रियल इन्फॉर्मेशन आपके पास जाएगी तो आप लोग भी कम्युनिटी बना रहे हैं, आपकी भी मार्केट में फेस वैल्यू है, आप आपको भी आप अपनी जुबान से आपको बताना है तो आपको रियलिटी ही पता होनी चाहिए। ये नहीं कि 2025 तक शेयर वन डॉलर चला जाएगा, 2030 तक दस डॉलर चला जाएगा, तो इस तरह की चीजें अच्छा नहीं लगता। आपकी फेस वैल्यू खराब होती है, मार्केट आपकी खराब होती है। हमें इसी मार्केट में काम करना है, जैसे हमें दो साल हुए हैं ऐसे तीन साल भी होंगे, पांच साल भी होंगे, दस साल भी निकलेंगे, ठीक है। तो पब्लिक यही है, तो पब्लिक फिर सवाल पूछेगी, तो इसीलिए थोड़ा सा आराम से ध्यान से बातचीत कीजिए। तो ये सब कुछ था। आप सभी का बहुत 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 धन्यवाद दोस्तों। इसी तरह सपोर्ट करते रहिए, इसी तरह प्यार बनाए रखिए। और मेरी जो जिम्मेदारी है, मैं भी अपनी जिम्मेदारी जो मेरी बनती है आप सभी के लिए, उससे के हिसाब से मैं काम करता रहूंगा। और अलग अलग एक्सपोज में जब जाएंगे तो सभी रियल इन्फॉर्मेशन आप सभी तक जरूर पहुंचती रहेगी। तो दोस्तों थैंक यू वेरी मच, धन्यवाद सभी का। अगली जूम मीटिंग में मिलते हैं, मैसेज आपको मिल जाएगा। Thank you, thank you very much.